सबसे पहले Maharashtra और Jharkhand विधानसभा चुनावों की करते हैं। अब सिर्फ दो दिन का समय बाकी है। इन दोनों राज्यों में चुनाव प्रचार का शोर आज शाम पांच बजे थम जाएगा। Maharashtra में सत्तारूढ़ महायुति और विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी यानी एमवीए के नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। Maharashtra में सभी दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों के लिए मतदान 20 नवंबर को होंगे, जबकि मतगणना है 23 नवंबर को। इसी कड़ी में राहुल गांधी ने एक है तो सेफ है कि बीजेपी के नारे पर जमकर निशाना साधा और धारावी के रीडेवलपमेंट के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा। राहुल गांधी के अपने आरोपों में क्या कहा उन्होंने और पोस्टर और स्लोगन की राजनीति का Maharashtra की जनता पर कितना असर पड़ेगा, बताने के लिए हमारे साथ जी मीडिया संवाददाता अश्विनी पांडे है। अश्विनी, ग्राउंड जीरो पर लगातार पैनी नजर बनाए हुए हैं और Maharashtra के चुनाव और खासतौर पर मुंबई में क्या कुछ चल रहा है ग्राउंड जीरो पर, उस पर लगातार हम तक अपडेट पहुंचा रहे हैं। अश्विनी, अब तो 24 घंटे से भी कम का वक्त बाकी है, पांच बजे तो चुनाव प्रचार का शोर भी थम जाएगा। इस बार तो नारों की पॉलिटिक्स हमने देखी, एक है तो सेफ है का नारा छाया रहा, पर जनता ने इस स्लोगन को किस तरीके से लिया है, कितना एक्सेप्ट किया गया है इसे?
जी देखिए, बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, ये जो नारे दिए गए, एक नारा दिया गया योगी आदित्यनाथ द्वारा और एक नारा दिया गया प्रधानमंत्री द्वारा, ये दोनों ही नारे चर्चा का विषय रहे और कहीं ना कहीं जो कैंपेन रहा सारी पार्टियों का वो इसी के इर्द गिर्द घूमता रहा। जनता में कुछ हद तक इसको लेकर जो है ये भी रहा कि और भी मुद्दे होने चाहिए, इस तरह के मुद्दे नहीं होने चाहिए, लेकिन बहुत सी संख्या और बहुत से लोग ऐसे भी रहे जो इन नारों का भरपूर समर्थन करते दिखाई दिए, जो इन नारों को जो है कहीं ना कहीं खुद से जोड़ते हुए भी दिखाई दिए। यहाँ पे एक सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि से एक हैं तो सेफ हैं, ये जो नारा प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया उसी को लेकर उसी के इर्द गिर्द कहीं ना कहीं राहुल गांधी का भी कैंपेन रहा। और आज जब उन्होंने आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस Maharashtra में की तो बाकायदा एक तिजोरी लेकर आए, एक सेफ लेकर आए वो, और प्रधानमंत्री के इस नारे को बाकायदा एक पोस्टर था वो तिजोरी पर चिपकाया हुआ और उस पर लिखा था कि एक है तो सेफ है। उस, इस तिजोरी के साथ गौतम अडानी और प्रधानमंत्री की एक फोटो भी साथ में लगाई गई और ये बताया गया कि ये दोनों आपस में एक दूसरे के लिए कह रहे हैं हम एक हैं तो सेफ हैं। यानी कि ये नारा एक तरह से जो अडानी अंबानी पर अटैक करते आए राहुल गांधी चुनाव के पहले भी, चुनाव के दौरान भी इस नारे के जरिए धारावी रीडेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट है जहां पर अडानी को काम जो है करने का मौका दिया गया है उसको लेकर अडानी पर यहां अटैक करते आए, लेकिन नारा वही रहा, एक है तो सेफ है, जो प्रधानमंत्री ने शुरुआती जो है यहाँ पे दिया था जब अपना भाषण देने Maharashtra में आए थे। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि नारों की गूंज के साथ विपक्ष को भी कहीं ना कहीं अपने पैटर्न पर या अपने शब्दों पर खींच के लाने की जो कोशिश बीजेपी की थी उसमें सफल रही।
आज प्रचार कुछ समय बाद थम जाएगा और अब इंतजार है जनता का। जनता देखना होगा कि ये जो मुद्दे उठाए गए, जो नारे दिए गए, जो तमाम एक दूसरे पर छींटाकशी की गई, एक दूसरे के खिलाफ आरोप प्रत्यारोप लगाए गए, इन पर सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उनका मत कहाँ जाता है।